Hello hello people, welcome back to Rochak for sports. You know कभी हम जब बैट लेने जाते हैं तो बैट के ऊपर इंग्लिश लिखा होता है, कश्मीर लिखा होता है, फिर विलो भी लिखा होता है साथ में। क्या मतलब है यार ये विलो इंग्लिश कश्मीर क्यों लिखा जाता है बैट के ऊपर? और ये सब पढ़ने के बाद जब हम बैट लेने जाते हैं तो हम सिलेक्ट भी नहीं कर पाते क्योंकि भाई ये सब का मतलब ही नहीं पता है। इसकी प्रॉपर यूसेज क्या है, हमारे लिए कौन सा सबसे लंबा टिकेगा। Do not worry, यही प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आज के वीडियो में लेके आऊँ कि हमारे लिए कौन सा बैट बेस्ट है, या कश्मीर विलो बेस्ट है या इंग्लिश विलो बेस्ट है। So watch the video till the very end. जल्दी जल्दी लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो and let's get started with this video. थोड़ी सी हिस्ट्री जाननी पड़ेगी अपने को। विलो जो होता है वो होता है पेड़। अब एक पेड़ है सैलिक्स एल्बा करके जो कि इंग्लैंड में उगता है और इंग्लिश विलो bats वहीं बनते हैं, उसी पेड़ से आते हैं। लेकिन जब ब्रिटिशर्स इंडिया आए थे रूल करने के लिए तो उन्होंने कश्मीर देखा और बोला यार कश्मीर का क्लाइमेट और वेदर तो एकदम सूट करता है, तो यहाँ पे भी ये पेड़ लगाते हैं, यहाँ पे भी बैट बनाएंगे, और वो हमारे लिए छोड़ गए ये कश्मीर विलो का बैट। तो अब इसके क्या डिफरेंसेस है ये हम जानेंगे। फर्स्ट डिफरेंस जो आ जाता है वो ये है कि इंग्लिश विलो बैट थोड़ा दिखने में ज़्यादा गोरा होता है, ज़्यादा शाइन करता है, ज़्यादा ब्राइट होता है। ऑब्वियसली क्योंकि इंग्लैंड में उगता है तो फिर इंग्लैंड के लोग गोरे, बैट गोरा। लेकिन on the other hand Kashmir willow जो है वो थोड़ा सा डार्क पड़ जाता है। दोनों ही अच्छे हैं, ऐसे कोई दिखने विखने में प्रॉब्लम नहीं, बट ये एक डिफरेंस है तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अब कश्मीर का बैट इंडिया में उगता है तो भाई हमारे जैसा ये तो थोड़ा ब्राउन कलर है। Anyway, second difference is the durability. अब देखो दोनों ही बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल है, लेकिन I am quite shocked कि इंग्लिश विलो बैट जो है that comes on the delicate side. अब डेलिकेट साइड पे आ जाए ठीक है, क्योंकि वेदर कंडीशंस अलग होती हैं, वहाँ के क्लाइमेट कंडीशंस अलग होते हैं, पेड़ की डेंसिटी, वहाँ का आ, कितना मॉइस्चर है वो सब पे भी डिपेंड करता है। तो उस मायने में कश्मीर विलो जो है वो ज़्यादा टिक जाता है। थर्ड डिफरेंस जो है वो है ग्रेन टेक्सचर। अब देखो ग्रेन टेक्सचर क्या होता है, रेडिश ब्लैकिश ब्राउनिश लाइंस होती है बैट के ऊपर ऐसे। इंग्लिश विलो के ऊपर ये ज़्यादा विजिबल होती है, आप लोग देख सकते हो इंग्लिश विलो के ऊपर ज़्यादा विजिबल होती है एंड कश्मीर विलो के ऊपर ये कम विजिबल होती है। The reason is because अब आप इसके पीछे इसकी ओरिएंटेशन समझनी पड़ेगी। अब जो फाइबर ओरिएंटेशन होती है ना वो कश्मीर विलो की स्लाइटली ज़्यादा हॉरिजॉन्टल होती है, अगर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो तो। तो this is one of the reasons कि ये क्यों जो इसकी लाइंस है वो कम नज़र आती है और इसकी लाइंस क्यों ज़्यादा नज़र आती है। वैसे हर बैट में फोर टू फाइव लाइंस ही रहती है, लेकिन इंग्लिश विलो में it can go up to fifteen grains, तो ये सबसे ज़्यादा है। एंड अब चलेंगे चौथे पॉइंट की तरफ, चौथे डिफरेंस की तरफ, जो कि है डिफरेंस इन the weight. अब वेट में मैं फ़र्क देखूँ तो English willow bats are usually lighter than comparatively to the Kashmir willow bats. Kashmir willow ज़्यादा हैवी होते हैं। The reason being क्योंकि कश्मीर में जो पेड़ उगता है वो ज़्यादा डेंस होता है, उसमें ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो जो लकड़ा बाहर आता है वो भारी ही होता है comparatively to the bats that are made in England. Fifth difference आ जाता है वो है लॉन्जेटिविटी का। अब जो बात है वो ये है कि english willow bat जो है ना वो ज़्यादा थोड़ा सा डेलिकेट होता है, वो ईजिली ब्रेक हो सकता है अगर आप इससे करेक्टली बॉल स्मैश ना करो या करेक्टली यूज़ ना करो तो इसके टूटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। On the other hand Kashmir willow के साथ ये बात नहीं है, कश्मीर विलो का बैट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल भी है। And now the last difference which all of this comes down to is the price. Kashmir willow जो बैट है वो ऑब्वियसली थोड़ा सा चीप सेक्शन में आ जाएंगे, चीप रेंज में आ जाएंगे, 1000 से या उससे कम में भी जाएगा। It goes up till 4000 as well, 4000 rupees तक जाता है। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर आप, अ, english willow bat देखो तो english willow bat स्टार्ट होगा कुछ 3000 5000 से स्टार्ट होगा and it can also go till 1 lakh 2 lakh, इतने महंगे bats भी आते हैं डिपेंडिंग आप कौन से स्टेज पे खेल रहे हो, प्रोफेशनली कितने आगे तक खेल रहे हो, जो भी आपका लेवल है उस पर ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब देखो मैं आपको हैमर से भी मार के दिखाता हूँ, कश्मीर विलो बैट है ये, आपको जो आवाज़ से पता चल जाएगा कि लकड़ा जो है कितना हल्का है। देखो ये कश्मीर विलो मार के देखा हमने, एंड नाउ english willow को भी अपन बीट करके देखेंगे हैमर से, तो आपको फ़र्क पता चल जाएगा। इसका थोड़ा सा मोटा साउंड आ जाता है, मतलब इसके अंदर स्ट्रोक और जो इसका लकड़ी है वो ज़्यादा बेटर है। Anyway now I am going to tell you which is the one for you people. आप लोगों को आपके यूसेज के हिसाब से कौन सा वाला बैट लेना चाहिए, या कश्मीर विलो लेना चाहिए या फिर आप लोगों को english willow लेना चाहिए। So my answer to this question is कि कश्मीर विलो लोगे अगर आप एक बिगिनर लेवल पे स्टार्ट कर रहे हो, अगर आप टेनिस बॉल से खेलते हो या फिर अगर आप टर्फ पे ही नॉर्मली खेलते हो। लेकिन अगर आप लेदर बॉल के साथ प्रोफेशनली अगर आप एक, अ, लेवल पे खेल रहे हो तो I think english willow bat ज़्यादा रहेगा, बेटर रहेगा। लेकिन as you gradually grow in your sport and in your game you have to switch from Kashmir willow to English willow. वैसे काफ़ी फेमस प्लेयर्स जैसे कि सचिन तेंदुलकर या विवियन रिचर्ड्स ने भी अपनी शुरुआत या in even in their career वो लोग ने कश्मीर विलो बैट यूज़ किया है जो बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। लेकिन ठीक है, आजकल ज़्यादा english willow ही चल रहे हैं, english willow ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंसेस प्रोवाइड कर रहे हैं। Alright people, this was it from the video. Thank you so much for watching. I hope this video was really really helpful. Again कोई क्वेरीज हो, you want to strike a conversation with me, comments में आ जाना। You can see the handle on the screen. Instagram पे जाके फॉलो करो, जल्दी जल्दी लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, share it with your friends and your family, and see you guys next time.